दोस्तों, हम सभी अपने लिए महान भाग्य का निर्माण करना चाहते हैं, अपने लिए शानदार परिस्थितियों का निर्माण करना चाहते हैं, हम अपने व्यवहार में खुश रहना चाहते हैं, काम पर अधिक प्रभावी रहना चाहते हैं, लेकिन समझ में नहीं आता है कि शुरुआत कहाँ से करें और ऐसे लाइफ को चेंज करने वाले संसाधन कहाँ मिलेंगे और उनकी कीमत कितनी हमें चुकानी होगी। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी, ये सारे लाइफ चेंजिंग इंग्रेडिएंट्स हमारे लिए फ्री में उपलब्ध है और हम डेली 60,000 से भी ज़्यादा उनका बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन करते हैं। बस समस्या इतनी है कि उनकी गुणवत्ता भयावह है और क्वांटिटी अनियंत्रित मात्रा में है। हमें सिर्फ इतना ही करना है कि उनकी क्वालिटी उच्चतम रखनी है और उन्हें सही मात्रा में प्रोड्यूस करना है और वो हमारी ज़िंदगी के हर एक एस्पेक्ट को बेहतर बना देंगे। यस दोस्तों, मैं विचारों के बारे में बात कर रहा हूँ। लेखक बताते हैं कि हम जो कुछ भी काम करते हैं या एक्सपीरियंस करते हैं, उनकी शुरुआत विचारों से होती है। अगर हमारे विचार वर्चुअस, एनर्जेटिक और जॉयस है तो हम एक महान चरित्र का निर्माण कर सकते हैं और जीवन में हीरोइक कार्य कर सकते हैं, वीरतापूर्ण कार्य कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, my self Shriniwas Marathe फिर से एक बार मैं आ गया हूं आपके लिए एक महान किताब की समरी लेकर, the power of thoughts. इस किताब के ऑथर Swami Mukundananda जी विश्व प्रसिद्ध स्पिरिचुअल गुरु है, स्पिरिचुअल टीचर है। वो इंडिया के साथ अन्य देशों में माइंड मैनेजमेंट के ऊपर प्रवचन देते हैं। दोस्तों, उन्होंने अपनी degree IIT Delhi and IIM Calcutta से हासिल की है। इसके भी पहले उनके 3 बेस्ट सेलर किताबों की मैंने समरी इस चैनल पर बनाई है। पहली किताब है 7 mindset of success, happiness and fulfilment. दूसरी किताब है the science of mind management और तीसरी किताब है 7 divine laws to awaken your best self. इन किताबों की समरीज अगर आपको चाहिए तो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगी। उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से भी उन वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में सबसे पहले हम देखेंगे कि किस तरह से विचार हमारे बॉडी में जहर फैला सकते हैं या हमारी बॉडी को हील कर सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि ऐसे कौन से बिलीफ सिस्टम है जिसकी वजह से हमारे मन में निगेटिव विचार आते हैं। एंड तीसरा पॉइंट हम देखेंगे निगेटिव विचारों से तुरंत छुटकारा पाने के लिए 3 स्टेप फॉर्मूला। तो फटाफट चलते हैं दोस्तों हमारे पहले पॉइंट की ओर, थॉट can heal और पॉइजन our body. दोस्तों, विचार हमारे बॉडी में रासायनिक प्रतिक्रियाएं उत्पन्न करते हैं। अगर हमारे मन में ईर्ष्यालु, क्रोधी और घिनौने विचार आते हैं तो ये फ्री में नहीं आते हैं, इनकी भयंकर कीमत हमें चुकानी पड़ती है। ये हमारी जीवन शक्ति को कम करते हैं और हमारे शरीर को बहुत सारी बीमारियों के लिए तैयार करते हैं।
जैसे allergies, auto immune disorder, diabetes, cardiac issues, irritable bowel syndrome and ulcer. दोस्तों, मेडिकल साइंस बताता है कि हमारे शरीर में अर्थराइटिस होने के 100 कारण हो सकते हैं, लेकिन जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी ने ये इस्टेब्लिश किया है कि अर्थराइटिस का पेशेंट जब भी अपने मन में किसी के प्रति शत्रुता की भावना रखता है तो वो पेन बहुत ज़्यादा मात्रा में महसूस करता है। आर्थराइटिस किसी के प्रति शत्रुता की भावना रखने से हमारे शरीर में निर्माण नहीं होता है, लेकिन किसी के प्रति हमारे मन में अगर शत्रुता की भावना है तो वो पेन हमारे शरीर में बढ़ जाता है, वो सिम्टम्स हमारे शरीर में बढ़ जाते हैं। उसी तरह से अत्यधिक चिंता हमारे इम्यून सिस्टम को कम कर देती है, जिसकी वजह से हमारा शरीर कोल्ड, फ्लू एंड इन्फेक्शन के प्रति संवेदनशील हो जाता है। mind body connection पर अभ्यास करने से ये पता चला है कि अत्यधिक घृणा, कड़वी ईर्ष्या, सुन्न कर देने वाली चिंता हमारे शरीर के हर एक सेल्स को नुकसान पहुंचाती है, हमारे हार्ट को नुकसान पहुंचाते हैं, हमारे लीवर को नुकसान पहुंचाती है, इंटेस्टाइन को नुकसान पहुंचाती है और हमारा शरीर जो है बीमारी के लिए पूरी तरह से तैयार होने लगता है, या जो बीमारी ऑलरेडी है हमारे शरीर में वो जल्दी से ठीक नहीं होती है। और इसलिए अगर हम कंटिन्यूसली हमारे मन में जॉयस विचार, मतलब बहुत आनंददायी विचार, पॉजिटिव विचार, लवफुल Thoughts जो है, अच्छे विचार, करेज के विचार अगर हम पैदा करते हैं हमारे मन में, तो हम बहुत ही हेल्दी रहते हैं और कोई भी बीमारी जो है वो बहुत जल्दी से ठीक होने लगती है। इलाज तो काम करते ही है, लेकिन इलाज के साथ अगर हम हमारे विचारों के ऊपर काम ना करें ना दोस्तों, तो कोई भी मेडिसिन हमारे शरीर के ऊपर जल्दी असर नहीं करती है। और इसलिए सेम मेडिसिन सेम बीमारी के लिए हर व्यक्ति के लिए अलग अलग काम करती है। किसी की बीमारी जल्दी ठीक हो जाती है उसी मेडिसिन से, और वही बीमारी किसी दूसरे व्यक्ति के शरीर में है तो सेम मेडिसिन से जल्दी से ठीक नहीं होती है। हमारे निगेटिव विचार जो है दोस्तों बहुत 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 गहरा असर डालते हैं हमारी बीमारियों के ऊपर। हमारे संतों ने इस बात को बहुत साल पहले ही समझ लिया था और इसलिए संस्कृत में एक बहुत ही जबरदस्त प्रार्थना है, सर्वे भवन्तु सुखी सर्वे संतु निरामया, सबका कल्याण हो, सबका भला हो। जब इस लेवल के पॉजिटिव Thoughts हम हमारे मन में क्रिएट करते हैं तो हमारा इम्यून सिस्टम बहुत ज़बरदस्त बनता है और हमारी जीवन ऊर्जा जो है शरीर में और ज़्यादा बढ़ती है। अब स्वामी जी इस किताब में बताते हैं कि हमारे मन में फिर निगेटिव विचार आते क्यों है, उसके बहुत सारे कारण हैं, लेकिन कुछ गलत बिलीफ सिस्टम हम बना लेते हैं हमारे लाइफ में, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारे मन में निगेटिव विचार आते हैं। पहले वो बिलीफ सिस्टम क्या हम बना लेते हैं हमारे जीवन में, उन्हें हम देखेंगे और उसके बाद किसी भी निगेटिव विचार को 3 स्टेप में हम कैसे पूरी तरह से खत्म कर सकते हैं, यह इस वीडियो के अंत में हम देखने वाले हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इसी तरह से माइंड, बॉडी एंड सोल से संबंधित किताबों की समरी चाहिए तो मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मैं बहुत ही बेहतरीन से बेहतरीन किताबों की समरीज इस चैनल पर लेकर आता हूं और उसकी जानकारी आपको मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी मिल जाती है। आप मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट भी जरूर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए पहले उस बिलीफ सिस्टम के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहला बिलीफ सिस्टम हम बना लेते हैं जो नहीं बनाना चाहिए, और वो है ओवर जनरलाइजेशन। मतलब हम किसी एक निगेटिव इंसिडेंट को जनरलाइज कर लेते हैं। सपोज कविता रोहित को पसंद नहीं करती है, उसके रिजेक्शन के बेस पर रोहित यह कंक्लूजन कर लेता है कि मुझे इस दुनिया में कोई भी पसंद नहीं करता है। अगर ऐसा बिलीफ सिस्टम वो बना लेता है तो उसके मन में ज़्यादातर निगेटिव विचार ही चलते रहेंगे। दूसरा बिलीफ सिस्टम बताते हैं स्वामी जी, फॉल्सी फेयरनेस। मतलब इसमें लोग यह मान बैठते हैं कि हमारे अकॉर्डिंग जो सही है वही होना चाहिए। जब ऐसा नहीं होता है तो वो तुरंत क्रोधित हो जाते हैं। लेकिन जरूरी नहीं ना दोस्तों कि हर बार जो हमारे अकॉर्डिंग है वही सही होता है या वैसा ही होना चाहिए। नेक्स्ट, एक्सपेक्टिंग कैटास्ट्रोफ। मतलब इसमें लोग क्या करते हैं, अगर किसी के साथ बुरा होता है तो ये विचार करने लगते हैं कि मेरे साथ भी ऐसा ही बुरा होगा। लेकिन जरूरी नहीं दोस्तों जो लोगों के साथ बुरा हो रहा है वो आपके साथ भी बुरा हो। जैसे किसी का एक्सीडेंट हो गया और एक माताजी ये खबर सुनती है तो ये मान लेती है, ये सोचने लगती है कि मेरा बेटा भी मोटरसाइकिल चलाता है, उसका भी एक्सीडेंट हो जाएगा। ये जो एक्सपेक्ट करते हैं ना, ये जो निगेटिव एक्सपेक्ट करने लगते हैं हमारे प्रति, इससे क्या होगा दोस्तों, निगेटिव इमोशंस ही आपके अंदर बनने वाले हैं। Next, filtering out the positives. इसमें लोग किसी भी घटना में सिर्फ बुरी चीजों को देखते हैं और उनको बहुत बड़ा करके देखते हैं। और दोस्तों उसी तरह से लोगों के मन में मेरे बारे में कुछ गलत ही होगा ऐसा अंदाजा लगाना शुरू कर देते हैं। और किसी ने एक बार कोई गलत काम किया है तो उसे हर बार गलत का लेबल लगाना शुरू कर देते हैं, मतलब ये तो सुधरेगा ही नहीं, ये तो ऐसा ही रहेगा। नेक्स्ट, घर वालों की असफलताओं के लिए खुद को जिम्मेवार ठहराते हैं या फिर खुद की असफलता के लिए दूसरों को जिम्मेवार ठहराते रहते हैं, या फिर मुझे लगता है वो इंसान गलत है तो वो गलत ही होगा, इस तरह से मानना शुरू कर देते हैं। स्वामी जी बताते हैं कि ऐसे बहुत सारे गलत सिस्टम की वजह से हमारे मन में कंटिन्यूअस निगेटिव विचार आते ही रहते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे दोस्तों निगेटिव विचारों का कैसे सामना करें। इस किताब में स्वामी जी 3 स्टेप सिस्टम बताते हैं, बहुत ही अमेजिंग। और कुछ ही मिनटों में कोई भी निगेटिव विचार अगर आपके मन में आता है तो आप उससे तुरंत छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहला स्टेप है दोस्तों, और वो है डाइल्यूशन। आपको पता है दोस्तों, जो विषैला सांप होता है, जहरीला सांप होता है, उसका जो विष का दांत है उसे अगर निकाल देते हैं, निकाल कर फेंक देते हैं तो उसका जो दंश है वो हमारे शरीर के लिए हानिकारक नहीं होता है। उसी तरह से डाइल्यूशन इस प्रक्रिया का इस्तेमाल करके हम हमारे निगेटिव विचारों का जहर आसानी से निकाल सकते हैं। एक्चुअल में आपको करना क्या है, कोई भी निगेटिव विचार अगर आपके मन में आता है तो उससे ज़्यादा भाव नहीं देना है, उसकी तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, उसके बारे में ज़्यादा चिंतन नहीं करना है, जस्ट उसे इग्नोर करना है। अगर आप ये सोचने लगे कि ऐसा ही विचार मेरे मन में क्यों आता है, मैं तो बहुत बुरा हूँ, मेरा मन तो बहुत ही खराब है, ये निगेटिव विचार मेरे मन में नहीं आना चाहिए, जितना ज़्यादा आप ऐसा सोचोगे उतना ज़्यादा आपके मन में वो निगेटिव विचारों की चेन बनती ही रहेगी। उससे बेहतर है कि उस विचार को इग्नोर करें, उससे ज़्यादा भाव मत दे, मतलब उसके बारे में ज़्यादा चिंतन नहीं करना है। दूसरा स्टेप है दोस्तों सब्स्टिट्यूशन। मतलब जब आप अवेयर हो गए कि आपके मन में निगेटिव विचार चल रहे हैं तो जानबूझकर उसकी जगह पर उसके अपोजिट पॉजिटिव विचार आपको क्रिएट करना है आपके मन में कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, एक बार हुआ तो जरूरी नहीं कि हर बार होगा, जिंदगी हर बार सेम नहीं रहती है, चढ़ाव उतार तो चलते रहते हैं, लेकिन मेरी अभी ये आइडिया है और इसके ऊपर मैं इस तरह से काम करूंगा और इस तरह से बेनिफिट्स हम पाते रहेंगे, इस तरह का सोल्यूशन हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। ऐसे पॉजिटिव विचार जब आप करना शुरू कर देते हो ना दोस्तों, तो जो वो निगेटिव विचार है उसकी पावर अपने आप कम होने लगती है। और तीसरा अमेजिंग स्टेप है दोस्तों सब्लिमेशन। इसमें क्या करना है दोस्तों, आपने एक बार पॉजिटिव थॉट क्रिएट कर लिया, वो निगेटिव थॉट के विरोध में, उसके बाद कंटिन्यूअसली आपको पॉजिटिव विचारों की चेन कंटिन्यू करना है, एक के बाद एक, एक के बाद एक पॉजिटिव विचार आपको कंटिन्यू करते जाने हैं और आपको पता भी नहीं चलेगा कब आपके अंदर से निगेटिव विचार खत्म हो गए हैं। जस्ट वो पॉजिटिव विचारों की चेन कंटिन्यू करती जानी है आपको, कभी भी वो निगेटिव विचार आपको तकलीफ नहीं देगा और उसकी वजह से जो जहर हमारे शरीर में फैलने वाला था वो नहीं फैलेगा। दोस्तों the power of positive thoughts इस अमेजिंग किताब का एक छोटा सा हिस्सा मैंने इस वीडियो में कवर किया है। स्वामी जी ने इस किताब में पॉजिटिव Thoughts कैसे क्रिएट होते हैं, मन और ब्रेन का क्या संबंध है, हमारा मन ब्रेन का कैसे इस्तेमाल करता है, स्पिरिचुअल डिवाइन थिंकिंग की ओर हम कैसे बढ़ सकते हैं, श्रेष्ठ विचारों के लिए कौन सा मेडिटेशन हमें करना चाहिए, इसके बारे में बहुत ही विस्तार से समझाया है। इस छोटे से वीडियो में ये सारे पॉइंट्स कवर करना बहुत मुश्किल है, इसलिए इस पूरी किताब को आप जरूर पढ़ना, आपका माइंड पूरी तरह से चेंज हो जाएगा। स्वामी जी की हर एक किताब आप देखोगे दोस्तों पढ़ने के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होती है, बहुत सारे एग्जाम्पल्स उन्होंने उसमें दिए होते हैं और बहुत सारे जोक्स अकॉर्डिंग टू पॉइंट, जो पॉइंट को एक्सप्लेन कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग बहुत सारे जोक्स आपको मिलेंगे, घटनाओं के बारे में आपको पता चलेगा। आप कभी भी बोर नहीं होते हैं उनकी किताब पढ़कर। और इसलिए जब भी उनकी नई किताब आती है मैं उसकी समरीज बनाता हूं, पहले मैं उस किताब को बहुत डिटेल में पढ़ता हूं। तो दोस्तों ये समरीज आपको कैसे लगी मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में एक बहुत पावरफुल किताब के साथ, एक बहुत पावरफुल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, शुक्रिया।